क्या कभी आपने समय मशीन में चढ़े बिना समय को पीछे मोड़ने की कामना की है? अच्छा, क्या मानते हैं? निरंतर युवानता का रहस्य शायद आपके खाने की थाली पर ही हो सकता है। ठीक है, आपके द्वारा खाई जाने वाली खाद्य सामग्रियां आपकी उम्र बढ़ने में बहुत बड़ी भूमिका निभा सकती हैं। आज हम पंद्रह स्वादिष्ट खाद्य पदार्थों में जांच डाल रहे हैं, जो सिर्फ स्वादिष्ट ही नहीं है, बल्कि यह आपको जवान और ताजगी भरे स्वास्थ्य की अनुभूति कराने की क्षमता भी रखते हैं। और हाँ, हमारे पास ऊपर एक चेरी है। अंत में रुकने तक एक बोनस सूची का इंतजार करें, जिसमें शिकंजी लड़ने वाले योद्धा भोजन है। लेकिन हम आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब बटन को दबाना और घंटी बजाना न भूलें, ताकि आप हमारे स्वास्थ्य सुझावों को कभी न छोड़ें।
धन्यवाद।
जलकुंभी वाटरक्रेस एक पोषण घना पत्तेदार हरा होता है, जिसका अक्सर अनदेखा किया जाता है, लेकिन पोषण मूल्य के मामले में एक झटका देता है।
विराम।
यह ए और सी जैसे महत्वपूर्ण विटामिनों में समृद्ध होता है, साथ ही कैल्शियम, पोटेशियम और फास्फोरस जैसे खनिजों में भी। ये पोषक तत्व वाटरक्रेस को किसी भी व्यक्ति के लिए उनकी समग्र स्वास्थ्य को बढ़ाने के लिए एक शानदार चुनाव बनाते हैं। वाटरक्रेस में विटामिन ए और सी प्रबल antioxidants के रूप में कार्य करते हैं, जो शरीर में हानिकारक मुक्त रेडिकल्स को नष्ट करते हैं। यह कार्य ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के क्षतिकारक प्रभावों से लड़ने में मदद करता है, जो Aging प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण कारक है। वाटरक्रेस में एंटीसेप्टिक गुण भी होते हैं, जो सेलुलर स्तर पर खनिजों के संचार को बढ़ाते हैं, जिसका परिणाम स्वरूप ऑक्सीजन युक्त चमकदार त्वचा होती है। अपने आहार में जलकुंभी जोड़ना सरल और बहुमुखी है। आप इसे अपने सलाद में डाल सकते हैं या स्मूदी में मिला सकते हैं या अपनी मुख्य व्यंजनों के गार्निश के रूप में इसका उपयोग करें। मिर्ची जैसा स्वाद आपके भोजन में एक अद्वितीय मोड़ जोड़ता है, साथ ही स्वास्थ्य लाभ प्रदान करता है। एक्स्ट्रा वर्जिन जैतून का तेल। एक्स्ट्रा वर्जिन जैतून का तेल अक्सर सबसे स्वस्थ तेल के रूप में मनाया जाता है, जिसे आप सेवन कर सकते हैं। इसमें antioxidants और मोनोअनसैचुरेटेड फैट्स समृद्ध होते हैं, जो हृदय स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होते हैं और जिन्होंने अव्यवस्थित बीमारियों के जोखिम को कम करने में साबित हुए हैं। अनुसंधान का संकेत देता है कि अतिरिक्त कन्या जैतून के तेल से समृद्ध आहार डायबिटीज, हृदय रोग जैसी अव्यवस्थित स्थितियों का जोखिम कम कर सकता है और कुछ प्रकार के कैंसर तक। तेल में मौजूद antioxidants और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से लड़ने में मदद करते हैं, सेलुलर क्षति और सूजन को कम करते हैं, जबकि यह लुभाने वाली होती है कि अतिरिक्त कन्या जैतून के तेल के साथ पकाने के लिए। इसका सर्वोत्तम उपयोग इसकी पोषण सामग्री को संरक्षित करने के लिए अपने कच्चे रूप में किया जाता है। सलाद पर इसे ड्रिजल करें, ब्रेड के लिए इसे डिप के रूप में इस्तेमाल करें या स्वास्थ्यपूर्ण स्पर्श के लिए ठंडी पास्ता व्यंजनों में मिलाएं। लाल बेल पेपर। लाल घंटी मिर्चें विशाल और कैरोटेनॉइड्स में समृद्ध होती हैं, जो उनके उज्जवल रंग के लिए वनस्पति पिगमेंट हैं। कैरोटेनॉइड्स शक्तिशाली antioxidants होते हैं और उनमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं। लाल घंटी मिर्च में एंटीऑक्सीडेंट न केवल सोजिश से लड़ते हैं, बल्कि पर्यावरणीय प्रदूषकों और सूरज की क्षति से आपकी त्वचा की सुरक्षा भी करते हैं। वे विटामिन सी में भी समृद्ध होते हैं, जो कोलाजन उत्पादन को बढ़ावा देता है, त्वचा की लचीलापन को बढ़ाता है।
हरी चाय। हरी चाय एक antioxidants का खजाना है। इसमें पॉलीफिनोल्स पाए जाते हैं, जो ज्ञात हैं कि वे मुक्त रेडिकल्स को नष्ट करते हैं, जिससे ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कम होता है। हरी चाय में antioxidants हृदय रोग के जोखिम को कम करने, वजन घटाने में सहायता करने और कुछ प्रकार के कैंसर से सुरक्षा करने में दिखाए गए हैं। हरी चाय का एक अद्वितीय पृथ्वीय स्वाद होता है, जिसकी आदत होने में समय लग सकता है। हालांकि जैसा कि आप इसके स्वाद के आदी होते हैं, आपको यह सुखद और ताजगी भरी पेय लगेगी, जिसके लिए आप बार बार पहुंचेंगे। किलनिन के लिए पपीता सिर्फ एक मिठाई ट्रॉपिकल फल से अधिक है, यह एक पोषणीय शक्तिशाली है। विटामिन ए, सी, के और ई तथा कैल्शियम, मैग्नीशियम और फास्फोरस जैसे खनिजों से समृद्ध पपीता आपकी आहार की अनेक आवश्यकताओं के लिए एक रुकने का स्थान है। ये विटामिन और खनिज त्वचा, मजबूत हड्डियों और एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली को बनाए रखने के लिए आवश्यक हैं। पपीता की अद्वितीय घटकों में से एक उसका एंजाइम पैपेन है। यह एंजाइम एक प्राकृतिक शोथ निवारक एजेंट है जो शरीर को शोथ से लड़ने में मदद करता है, जिससे यह आपके Anti-Aging आयुध को मजबूती देता है। पेपाइन भोजन पचाने में भी मदद करता है और आपके शरीर को मरे हुए त्वचा के कोशिकाओं को निकालने में मदद करता है, जिससे आपकी त्वचा और अधिक लचीली और चमकदार होती है। चर्बी वाली मछली, फैटी मछली जैसे कि साल्मन ओमेगा तीन फैटी अम्लों में समृद्ध होती हैं, जिन्हें उनके विरोधाभासी गुणों के लिए जाना जाता है। ये चर्बी युक्त अम्ल कोशिका झिल्ली की समुचितता को बनाए रखने में मदद करते हैं, जिससे हाइड्रेटेड फूले हुए त्वचा की कोशिकाएं बनी रहती हैं, जिससे आपकी त्वचा युवा और अधिक चमकदार दिख सकती है। फैटी मछली सेलेनियम के एक अच्छे स्रोत भी होती है, एक खनिज जो डीएनए संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और आपकी त्वचा को सूरज के क्षति से बचाता है। सेलेनियम antioxidants के साथ मिलकर काम करता है, जो हानिकारक मुक्त रेडिकल्स को नष्ट करता है। इससे ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है और बुढ़ापे की प्रक्रिया को धीमा करता है। अपने आहार में चर्बी वाली मछली जोड़ना एक रसोई घर साहसिक यात्रा हो सकती है। सैल्मन को ग्रिल करने पर विचार करें, साइड में शतावरी या बेकिंग, इसे जड़ी बूटी की छिड़काव और नींबू की छिड़काव के साथ। ये व्यंजन स्वादिष्ट ही नहीं होते, बल्कि स्वस्थतर, चमकदार त्वचा के लिए भी योगदान करते हैं। ब्लूबेरी। ब्लूबेरी छोटी हो सकती है, लेकिन यदि इसकी पोषण प्रोफाइल की बात की जाए तो यह शक्तिशाली है। वे चीनी में कम और antioxidants में उच्च होते हैं, विशेष रूप से विटामिन सी और ए, जो बुढ़ापे के लक्षणों से लड़ने के लिए आवश्यक हैं। ब्लूबेरी में विटामिन सी कोलेजन उत्पादन में एक मुख्य खिलाड़ी है। कोलेजन त्वचा की लचीलापन को बनाए रखने वाला प्रोटीन है और विटामिन सी में समृद्ध आहार आपको चिकना, कम रिंकल वाली त्वचा प्राप्त करने में मदद कर सकता है। Dark chocolate. Dark chocolate cocoa में समृद्ध होता है, जिसमें उपस्थित antioxidants ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से लड़ने में मदद करते हैं, जो Aging के प्रमुख कारणों में से एक है। डार्क चॉकलेट में पाए जाने वाले फ्लावोनॉइड्स को हार्ट डिजीज के जोखिम को कम करने और कुछ प्रकार के कैंसर के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करने के लिए दिखाया गया है। ये फ्लावोनॉइड्स त्वचा के लिए रक्त संचार को भी सुधारते हैं, जो युवा दिखने में योगदान करते हैं। डार्क चॉकलेट की खरीदारी के समय कम से कम सत्तर परसेंट कोको और न्यूनतम जोड़ी गई चीनी वाले विकल्पों की खोज करें ताकि पूरे स्वास्थ्य लाभ मिल सकें। ब्रोकोली।
ब्रोकोली एक क्रूसीफेरस सब्जी है जो पोषक तत्वों में अत्यधिक समृद्ध है। इसमें ए, सी और के जैसे विटामिन की एक श्रृंखला होती है। साथ ही कैल्शियम, पोटेशियम और सेलेनियम जैसे खनिज भी होते हैं। ये पोषक तत्व एक स्वस्थ शरीर और युवा त्वचा बनाए रखने के लिए आवश्यक हैं। ब्रोकली में विटामिन सी आपकी त्वचा की मूल संरचना बनाने वाले प्रोटीन कोलेजन के उत्पादन के लिए एक महत्वपूर्ण घटक है। अधिक कोलेजन स्तर का मतलब है बेहतर त्वचा लचीलापन, जिससे आपकी त्वचा और अधिक ठोस और युवा दिखती है। ब्रोकली का आनंद विभिन्न तरीकों से लिया जा सकता है। इसके पोषक तत्वों को बनाए रखने के लिए इसे हल्का सा स्टीम करें या कुछ जैतून के तेल और लहसुन के साथ इसे तलने में फेंकें। आप ब्रोकली सलाद भी बना सकते हैं, जिसमें अन्य सब्जियों के साथ हल्का ड्रेसिंग मिला होता है। अलसी के बीज। अलसी के बीज लिग्नेंस और ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स का शानदार स्रोत हैं। लिग्नेंस में antioxidant गुण होते हैं, जबकि ओमेगा थ्री को उनके एंटी इंफ्लेमेटरी लाभों के लिए अच्छी तरह से जाना जाता है। ओमेगा तीन फैटी एसिड और अलसी के बीज त्वचा कोशिकाओं की जल्दी को मजबूत करने में मदद करते हैं, उनकी क्षमता को बढ़ाते हुए पानी रखने का। इसका परिणाम अधिक हाइड्रेटेड, फुले हुए त्वचा कोशिकाओं में होता है, जिससे आपकी त्वचा अधिक युवा दिख सकती है। अलसी के बीज आपके आहार में आसानी से शामिल किए जा सकते हैं। अपने सुबह के अनाज पर पीसी हुई अलसी के बीज छिड़कें, उन्हें स्मूदीज में मिलाएं या उन्हें पकैंग रेसिपी में अंडे की जगह उपयोग करें। पालक। पालक में विटामिन ए, सी और के, साथ ही लोहा और कैल्शियम जैसे खनिजों की समृद्धि होती है। इसमें ल्यूटिन जैसे यौगिक भी होते हैं जो आंख के स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होते हैं। पालक में विटामिन और खनिज त्वचा और बालों की स्वास्थ्य में योगदान देते हैं। विटामिन ए त्वचा में तेल उत्पादन को नियंत्रित करने में मदद करता है, जबकि लोहा बाल के लिए उत्पादन में मदद करता है। पालक को सलाद, स्मूदीज या लहसुन के साथ सोटे हुए आनंद लिया जा सकता है। आप इसे पास्ता व्यंजनों में भी शामिल कर सकते हैं या इसे पिज्जा टॉपिंग के रूप में उपयोग कर सकते हैं। अनार। अनार antioxidant, विशेष रूप से एंथोसाइनिन्स और टैनिन्स में समृद्ध होते हैं और ये आहारी फाइबर का अच्छा स्रोत भी होते हैं। antioxidants और अनार मदद करते हैं हाइपरपिगमेंटेशन और भूरे धब्बों को कम करने में। वे कोलेजन उत्पादन का समर्थन भी करते हैं, जो त्वचा की लचीलापन को बनाए रखने के लिए आवश्यक होता है। अनार के बीज स्वयं का आनंद ले सकते हैं या सलाद और मिठाई पर छिड़क सकते हैं। आप इन्हें स्मूदी में मिला सकते हैं या उन्हें व्यंजनों के गार्निश के रूप में उपयोग कर सकते हैं। नट्स, खासकर बादाम, हजल नट्स और चिलगोजा विटामिन ई के उत्कृष्ट स्रोत होते हैं। यह फैट सॉल्युबल विटामिन एक शक्तिशाली antioxidant है जो आपकी त्वचा को ऑक्सीडेटिव क्षति से बचाता है। विटामिन ई त्वचा को स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक होता है और यह क्षतिग्रस्त त्वचा कोशिकाओं की मरम्मत भी करता है। नट्स में विटामिन ई आपकी त्वचा को अंदर से पोषण देता है, जिससे इसे प्राकृतिक स्वस्थ चमक मिलती है। यह त्वचा के पुनर्जनन में भी सहायता करता है और यह छोटों और अन्य छोटी मोटी त्वचा अद्भुताएं के दिखाई देने में कमी कर सकता है।
Avocado.
अवोकाडो फल दुनिया के लिए अद्वितीय हैं, क्योंकि वे स्वस्थ वसाओं, विशेषकर मोनोअनसेचुरेटेड वसाओं में समृद्ध होते हैं। ये फैट्स आपकी त्वचा के लिए लाभदायक होते हैं, हाइड्रेशन प्रदान करते हैं और सूजन को कम करते हैं। एवोकैडो विटामिन ई और विटामिन के समान antioxidant में भी समृद्ध होते हैं। ये antioxidants मुक्त रेडिकल्स को निष्क्रिय करने में मदद करते हैं, जो हानिकारक अणु होते हैं जो Aging प्रक्रिया को तेज कर सकते हैं। मुक्त रेडिकल्स को लड़ने से एवोकाडो युवानी चमकदार त्वचा को बनाए रखते हैं। मीठे आलू। मीठे आलू विटामिन ए का एक शानदार स्रोत है, जो उन्हें उनका चमकदार नारंगी रंग देता है। बीटा कैरोटीन शरीर में विटामिन ए में परिवर्तित होता है, जो अच्छी त्वचा स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। बीटा कैरोटीन से प्राप्त विटामिन ए त्वचा की लचीलापन को बनाए रखता है और नई त्वचा के कोशिकाओं के विकास को बढ़ावा देता है। यह आपकी त्वचा को हाइड्रेटेड रखने में भी मदद करता है, जिससे उसकी पानी को बनाए रखने की क्षमता बढ़ जाती है, जिससे आपकी त्वचा फूली हुई और युवा दिखती है। और वहां आपके पास यह है, हमने बस पंद्रह अद्भुत खाद्य पदार्थों की खोज की है जो आपके सहयोगी हैं अमर सौंदर्य और जीवन शैली के क्वेस्ट में। अगर आपको यह वीडियो एक ब्लूबेरी स्मूदी के ताजगी के समान लगा तो लाइक बटन दबाने में संकोच न करें। और अगर आपने अभी तक सदस्यता नहीं ली है तो आप किसका इंतजार कर रहे हैं? बटन दबाएं और हमारी वेलनेस समुदाय में शामिल हों। अगले समय तक शानदार बने रहें और उन आयु विरोधी वस्त्रों पर छुटकारा लेते रहें।